स्वागत है आप सभी का मनोविज्ञान की इस क्लास में। और आज की क्लास में हम बात करेंगे फ्रायड के द्वारा बताए गए व्यक्तित्व विकास सिद्धांत के बारे में। फ्रायड ने व्यक्तित्व विकास की व्याख्या दो दृष्टिकोण के द्वारा की। इनका पहला जो दृष्टिकोण था, या कह सकते हैं कि इनका जो पहला पर्सपेक्टिव था, वह यह था कि जो वयस्क व्यक्ति का व्यवहार होता है वह बाल्यावस्था के भिन्न भिन्न तरह की अनुभूतियों द्वारा नियंत्रित होता है। यानी यहाँ पर ये बता रहे थे कि जो हम बड़े होने पर जो भी व्यवहार करते हैं वह हमारे बाल्यावस्था में किए गए व्यवहारों के द्वारा ही निर्धारित होता है। और इनका दूसरा दृष्टिकोण था कि बच्चे के जन्म के साथ ही या जन्म के समय ही उसमें लैंगिक ऊर्जा या सेक्सुअल एनर्जी मौजूद होती है, जो विभिन्न मनोलैंगिक अवस्थाओं या Psychosexual stages से होकर विकसित होती है। फ्रायड ने मुख्य रूप से मनोलैंगिक विकास की पांच अवस्थाओं के बारे में बताया है। पहला है मुखावस्था या Oral stage, दूसरा गुदा अवस्था या Anal stage, तीसरा लिंग प्रधान अवस्था जिसे हम Phallic stage के नाम से जानते हैं, चौथा अव्यक्ता अवस्था या लेटेंसी स्टेज, और लास्ट है जननेंद्रिय अवस्था या genital stage. तो सबसे पहले हम बात करते हैं मुखावस्था के बारे में। इसके अंतर्गत फ्रायड बताते हैं कि मुखावस्था मनोलैंगिक विकास की पहली अवस्था है, जो जन्म से लेकर करीब करीब एक साल की उम्र तक होती है। इसमें फ्रायड बता रहे हैं कि जब बच्चा जन्म लेता है तब वह मुखावस्था में होता है और यह अवस्था जन्म से लेकर एक वर्ष तक होती है। और इस अवस्था में जो कामुकता क्षेत्र रहता है वह मुंह होता है। आपने देखा होगा कि जो छोटे बच्चे होते हैं, एक साल से छोटे बच्चे, वो कोई भी चीज़ पाते हैं तो तुरंत उसको मुंह में डालने की कोशिश करते हैं, चाहे वह अच्छी हो या बुरी हो या उनको नुकसान भी पहुंचा सकती हो। इनका ज्ञान उन्हें नहीं होता है, बस उन्हें यह रहता है कि कोई वस्तु मिली उसे उठाओ और अपने मुंह में डाल लो।
क्योंकि फ्रायड ने बताया कि जो उनका कामुकता क्षेत्र होता है वह इस अवस्था में मुंह होता है और फलस्वरूप बच्चा मुंह द्वारा की जाने वाली सभी क्रियाओं जैसे चूसना, निगलना, जबड़े से कोई चीज़ दबाना या जबड़े में दांत निकलने पर दांत से कोई चीज़ दबाना आदि क्रियाएं करके वह लैंगिक सुख प्राप्त करता है। अब बात करते हैं हम दूसरी अवस्था के बारे में, जो कि है गुदा अवस्था या Anal stage. यह अवस्था दो वर्ष से लेकर तीन वर्ष के आयु के बीच में होती है और इस अवस्था में जो कामुकता क्षेत्र रहता है वह मुंह से हटकर शरीर के गुदा क्षेत्र या एनल रीजन में आ जाता है और इसके फलस्वरूप बच्चे मलमूत्र त्यागने से संबंधित क्रियाओं में आनंद उठाने लगते हैं। आप सभी ने अगर छोटे बच्चे होंगे तो उनको ये हरकतें करते हुए अक्सर देखा होगा। तीसरा स्टेज है Phallic stage या लिंग प्रधान अवस्था। मनोलैंगिक विकास की यह तीसरी अवस्था है जो जीवन के चौथे वर्ष से पांचवें वर्ष के दौरान होती है और इस अवस्था में कामुकता क्षेत्र जेनाइटल होते हैं, जननेंद्रियां होती हैं। लड़कियों की जननेंद्रिय को हम योनि तथा लड़कों की जननेंद्रिय को सिसन या पेनिस कहते हैं। फ्रायड का कहना था कि इस अवस्था में आपने देखा होगा, यहाँ पर बताया जा रहा है कि जो एक छोटा बच्चा होता है जब वह तीन से यहाँ पर फ्रायड बता रहे हैं कि एक छोटा बच्चा जो चार से पाँच साल का होता है वह अक्सर अपनी जननेंद्रियों को पकड़ने की कोशिश करता है, उसके साथ खेलने की कोशिश करता है। ये सारी क्रियाएं करके वह आनंद की अनुभूति करता है। इसमें आगे फ्रायड बताते हैं कि लड़कियों की इसमें फ्रायड आगे बताते हैं कि इस अवस्था में प्रत्येक लड़के में मातृ मनोग्रंथि या जिसे हम उडिपस कॉम्प्लेक्स कहते हैं और लड़कियों में पितृ मनोग्रंथि या जिसे इलेक्ट्रा कॉम्प्लेक्स कहते हैं वह विकसित हो जाता है।
ये दोनों चीज़ें ध्यान रखिएगा। इसमें अक्सर एग्जाम में क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि ओडिपस कॉम्प्लेक्स किसमें पाया जाता है या इलेक्ट्रा कॉम्प्लेक्स किसमें पाया जाता है। ये भी पूछा जाता है एग्जाम में कि जो फ्रायड की मनोलैंगिक अवस्थाएं हैं उनको एक क्रम में बताइए, तो वहाँ पर आपको क्रम दिया हुआ होगा और आपको उनको सेट करना रहता है या यह बताना रहता है कि चार विकल्प में से कौन सा विकल्प सही क्रम में है। तो इन सब चीज़ों को याद रखेंगे। लास्ट ईयर भी इस टॉपिक से क्वेश्चन पूछा गया था। फोर्थ स्टेज है लेटेंसी स्टेज या अव्यक्तावस्था। मनोलैंगिक विकास की यह चौथी अवस्था है जो लिंग प्रधान अवस्था के बाद प्रारंभ होती है, यानी Phallic stage के बाद जो स्टेज आता है उसे हम लेटेंसी स्टेज कहते हैं। यह अवस्था छः से सात वर्ष के उम्र से प्रारंभ होकर बारह वर्ष की आयु तक रहता है और इस अवस्था में लैंगिक इच्छाओं का उदात्तीकरण या सब्लिमेशन पाया जाता है। यानी यहाँ पर जो बच्चा होता है वह शिक्षा, चित्रकारी या खेलकूद आदि क्रियाओं में भाग लेकर या पार्टिसिपेट करके आनंद की अनुभूति करता है। अब हम बात करते हैं अपने लास्ट स्टेज के बारे में, जो कि है genital stage या जननेंद्रिय अवस्था। मनोलैंगिक विकास की यह अंतिम अवस्था है जो कि तेरह वर्ष की आयु से प्रारंभ होकर निरंतर चलती रहती है। इस अवस्था में किशोरावस्था तथा प्रौढ़ावस्था दोनों ही सम्मिलित होते हैं। क्यों? क्योंकि जब बात की जा रही है कि तेरह वर्ष से लेकर मृत्यु तक चलती रहती है, तो मृत्यु से पहले कौन-कौन सी अवस्थाएं आती हैं, मृत्यु और तेरह वर्ष के बीच में कौन-कौन सी अवस्थाएं आती हैं, तो वह आती हैं किशोरावस्था, युवावस्था, प्रौढ़ावस्था। इस अवस्था में किशोर एवं किशोरियाँ में अनेक शारीरिक परिवर्तन होते हैं तथा कुछ महत्वपूर्ण ग्रंथीय परिवर्तन भी होते देखे जाते हैं। जैसे आपने देखा होगा जब बच्चा तेरह साल का, चौदह साल का हो जाता है तो उसकी आवाज़ में, अगर लड़का है तो उसकी आवाज़ में एक भारीपन आ जाता है, उसकी दाढ़ी मोछ निकलने लगती है, या अगर लड़की है तो उसकी आवाज़ पतली हो जाती है, उनके बाल लंबे हो जाते हैं। ये सारी चीज़ें वहाँ पर देखी जाती हैं। इस अवस्था के प्रारंभ में कुछ वर्ष जो किशोरावस्था के होते हैं, तो किशोरावस्था की अवस्था में क्या होता है कि व्यक्ति में अपने ही लिंग के व्यक्तियों के साथ रहने, उठने, बैठने एवं बातचीत करने की प्रवृत्ति अधिक देखी जाती है। जैसे अगर लड़का है तो वह लड़कों के साथ ही रहना पसंद करता है और लड़कियां हैं तो वह ज़्यादातर लड़कियों के साथ ही रहना पसंद करती हैं। इसे फ्रायड ने समलिंग कामुकता या होमोसेक्सुअलिटी कहा है। फ्रायड का दावा है कि प्रारंभिक किशोरावस्था में सभी व्यक्तियों में समलिंग कामुकता पाई जाती है या समलिंग कामुकता की प्रवृत्ति देखी जाती है, परंतु धीरे-धीरे जैसे-जैसे व्यक्ति प्रारंभिक किशोरावस्था से निकलकर वयस्कावस्था में प्रवेश करता है, यानी वह एक टीनेजर न रहकर एक यंग या एक एडल्ट के रूप में सामने आता है, तो उसकी जो समलैंगिक कामुकता रहती है या जो होमोसेक्सुअलिटी रहती है वह कम होने लगती है और वह विपरीत लिंग यानी अपोजिट जेंडर के प्रति अट्रैक्ट होने लगता है। जैसे अगर लड़का है तो वह लड़की के प्रति अट्रैक्ट होता है और अगर लड़की है तो वह लड़के के प्रति अट्रैक्ट होती है। इसके साथ साथ इस अवस्था में व्यक्ति का व्यक्तित्व शारीरिक, मानसिक एवं सामाजिक रूप से परिपक्व हो जाता है और वह सामाजिक रूप से अनुमोदित लैंगिक संबंध स्थापित कर एक संतोषजनक जीवन जीने की ओर अग्रसर हो जाता है। तो इस तरह यह क्लास यहीं पर समाप्त होती है। अगली क्लास में हम एक नए चैप्टर की शुरुआत करेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।